तेरह दिसंबर को संसद के अंदर जो कुछ भी हुआ, उसने अब संसद को एक चर्चा का विषय बना दिया है। खास तौर पर संसद की सुरक्षा को लेकर कई तरीके की बातें हो रही हैं, क्योंकि जो सुरक्षा घेरा था मल्टी लेवल था। दो व्यक्ति आखिर अंदर कैसे पहुँचते हैं और इतनी बड़ी हिमाकत उनकी ओर से कैसे की जा सकती है और कोई स्मोक क्रैकर लेकर आखिर अंदर संसद के कैसे पहुँच सकता है? बहुत सारे सवाल हैं। जांच एजेंसियाँ अलर्ट हैं, लगातार काम हो रहा है, कार्रवाई चल रही है और उनसे पूछताछ भी की जा रही है। इस दौरान आपने बहुत सारी खबरें सुनी होंगी, बहुत सारे आर्टिकल्स आपने पढ़े होंगे, कई सारे विश्लेषण आपने देखे होंगे, कई वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हुए आपने देखे होंगे, कई तस्वीरें भी इसको लेकर आपने देखी होंगी, लेकिन आपके जहन में एक सवाल जरूर होगा। सवाल यही कि ये जो चार लोग थे, दो सदन के अंदर, दो सदन के बाहर, और इनके अलावा जो दो नाम और सामने आए हैं, ये आखिर कौन थे, कैसे ये आपस में मिले, कैसे इन्होंने पूरी प्लानिंग की, क्योंकि सब अलग-अलग जगहों से आए हुए थे, कोई भी किसी एक जगह का नहीं था। कोई लखनऊ का था तो कोई हिसार का था तो कोई महाराष्ट्र का था। सब अलग-अलग जगहों से आए हुए लोग आखिर आपस में कैसे मिलते हैं और इतनी बड़ी प्लानिंग, इतनी बड़ी साजिश ये कैसे रचते हैं। देखिए, हर चीज के पीछे एक कहानी होती है, इसके पीछे भी एक कहानी है। कहानी क्या है अब आप सुनिए। ये कहानी शुरू होती है लगभग आज से डेढ़ दो साल पहले, जब ये तमाम लोग आपस में मिले फेसबुक के जरिए। मनोरंजन, नीलम, अमोल, ललित, सागर, ये सब मिलते हैं फेसबुक के जरिए। फेसबुक पर एक पेज है भगत सिंह नाम से, भगत सिंह फैन पेज से तमाम आरोपी जुड़े हुए थे। यहीं पर इसी प्लेटफॉर्म पे इनकी मुलाकात होती है। 2022 में ये प्लान करते हैं कि ये अब आमने सामने एक दूसरे से मुलाकात कर लें। फिर ये सभी आरोपी मुलाकात करते हैं मैसूर में, और मैसूर में ये इनकी पहली मुलाकात भी थी साल 2022 में। इसके बाद ये प्लानिंग बनाते हैं कि अब संसद की रेकी करनी चाहिए। संसद की रेकी के लिए ये पहली जिम्मेदारी देते हैं मनोरंजन को। मनोरंजन को इन्होंने ये जिम्मेदारी दी थी कि वो अंदर जाकर संसद की रेकी करेगा, और उसने ये काम कब किया? इसी साल 2023 में मार्च में, जब बजट सत्र चल रहा था, उस दौरान मनोरंजन ने संसद के अंदर की रेकी की। संसद के बाहर की रेकी भी जरूरी थी, क्योंकि ये प्लान सेट करना चाहते थे, देखना चाहते थे कि जो सुरक्षा घेरा है आखिर कितना बड़ा है, क्योंकि बहुत सख्त चेकिंग वहां पर होती है। तो बाहर की जिम्मेदारी दी गई थी सागर को। सागर और मनोरंजन ये वही दो लोग हैं जो उस वक्त अंदर मौजूद थे, जो कूदे थे वेल में, और ऐसे में विजिटर्स गैलरी में, गैलरी से इन्होंने कूद लगाई थी। और सागर को जिम्मेदारी बाहर की दी गई थी, यानी कि संसद के बाहर की जो रेकी थी वो सागर की ओर से की गई थी इसी साल जुलाई में। फिर इनकी प्लानिंग बनती है कि अब ये लोग कैसे मिलेंगे। गोमती एक्सप्रेस ट्रेन से सागर लखनऊ से दिल्ली पहुंचता है और उसी के एक घंटे बाद नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर अमोल भी पहुंच जाता है। अमोल महाराष्ट्र से, नीलम हिसार से दिल्ली पहुंचती है, यानी अलग-अलग जगहों से प्लान कर कर सब दिल्ली में आते हैं, दिल्ली पहुंचते हैं और सभी आरोपी फिर मेट्रो स्टेशन पर मिलते हैं। मेट्रो स्टेशन से ही ये पूरी कहानी शुरू होती है जब इनकी मुलाकात वहां पर होती है।
10 दिसंबर को सागर, नीलम, अमोल ये तमाम लोग गुरुग्राम पहुंचते हैं और 10 दिसंबर की रात को लगभग ललित भी गुरुग्राम पहुंच जाता है। मनोरंजन 11 दिसंबर की सुबह को गुरुग्राम पहुंचता है। यानी सब प्लान करते हैं कि वो गुरुग्राम में अब मिलेंगे। दिल्ली के बाद इनका अगला पड़ाव होता है गुरुग्राम। तो गुरुग्राम में इन सब की मुलाकात होती है। तीन दिन तक ये आरोपी वहीं पर रुके, गुरुग्राम में ही ठहरे, वहीं पर विचार विमर्श इनका हुआ, पूरी प्लानिंग वहां पर बनी और पास हासिल करने के लिए इन्होंने दो दिन का समय रखा हुआ था, क्योंकि इनको पता था कि पास हासिल करने में वक्त लग सकता है, उसके लिए किसी सांसद से इनको सिफारिश करनी पड़ेगी। और 14 दिसंबर को संसद में विरोध की इनकी प्लानिंग थी। सोचिए, प्लानिंग 14 दिसंबर को थी, लेकिन क्योंकि पास जल्दी मिल गया इस वजह से इन्होंने 13 दिसंबर को ही इस पूरी साजिश को अंजाम दे दिया था और इसी वजह से 13 दिसंबर की तारीख इनकी ओर से यहाँ पर तय की गई थी। इससे पहले ये चाहते थे कि 14 दिसंबर को ये ऐसा करें जो इन्होंने 13 दिसंबर को किया। और 13 दिसंबर को सागर ने सदर बाजार से तिरंगा भी खरीदा था। इसके अलावा महादेव रोड से सांसद के पीए से सागर ने पास भी हासिल कर लिए थे। मतलब इन सब के लिए एक पास बने थे और सांसद के जो पीए थे उनकी ओर से सागर ने पास हासिल किए। फिर नीलम और मनोरंजन, ललित और अमोल कैब से इंडिया गेट तक पहुंचे। इंडिया गेट पहुंचने के बाद तमाम आरोपियों ने आधे घंटे तक वहां पर बैठक भी की है, बातचीत एक बार फिर से इन लोगों ने की ताकि कोई चूक ना हो जाए, संसद के अंदर ये आराम से पहुंच जाएं। उसके बाद इंडिया गेट पर ही ये तय हुआ कि सागर और मनोरंजन को अंदर भेजा जाएगा। तो यहाँ से प्लानिंग सेट होती है कि अंदर कौन रहेगा और बाहर कौन रहेगा। सागर और मनोरंजन दोनों अंदर रहते हैं। मनोरंजन और सागर वही दोनों हैं जिन्होंने संसद के अंदर की रेकी की थी और बाहर की भी। वहीं लखनऊ से सागर जूते भी लाया हुआ था। तो सोचिए किस तरीके से पूरा प्लान इन्होंने यहाँ पर सेट किया। जूता वही है जो लखनऊ से आया था, जिसके अंदर सागर ने स्प्रे छिपा कर रखा हुआ था। इसी के अंदर वो कलर स्मोक था, इसी के अंदर से वो निकालता है जैसे ही वो बेल में नीचे कूदता है और उसके बाद कई सारी डेस्कों को फांदता हुआ वो आगे बढ़ता है और तभी अचानक से जब सांसद उसको घेर लेते हैं वो स्मोक स्प्रे निकालता है और छिड़क देता है। इस तरीके से इन्होंने पूरा प्लान यहाँ पर सेट किया था और ऐसे मुलाकात होती है। पूरी प्लानिंग नौ महीने पहले ही बनानी बना ली गई थी। चौदह दिसंबर की तारीख तय की गई थी, लेकिन क्योंकि पास जल्दी मिल गए तो तेरह दिसंबर को ही इन्होंने पूरी साजिश को अंजाम दे दिया।